Books That Speak में आप सभी का स्वागत है जब आप घर से दूर होते हैं तो क्या-क्या बाते याद आती है? आवाजे, गंध, स्वाद, स्पर्श और कम्रे आईए मोरोमी के सपनों के घर का जैजा लेते हैं जिसके परिवार को बाड में विस्थापित होना पड़ा कहानी का शीरशक है घर की याद Original Story When We Are Home by Pratham Books कहानी लिखी है प्रियदर्शनी गोगोई चतरांकन पंकज साइकिया हिंदी में अनुवाद पारूल बत्रा कहानी का वाचन असावरी दोशी हमारे घर का स्वाद उस खस्ते, मीठे, तिल के पीठे की तरह है जिसे अनाइडो अपनी रसोई में पीस कर बनाती है अनाइडो याने के दादी मा हमारे घर की आवाज पापा के उन तेज खराटों की तरह है जो उनकी दोपहर की जपकी लेने से पूरे कमरे को हिला देती है हमारा घर ऐसा दिखता है जैसे मा बैठक में करगे पर बुनाई कर रही हो और मैं और हुन्तू कुष्टी कर रहे हो हमारे घर का एहसास गरम उमस भरे दिन में बाहर खेल कर आने के बाद गुसल खाने में पानी की ठंडी बौचार जैसा है हमारे घर की सुगंध बरामदे में बैठकर चाय पीते हुए कोपों, फूलों और पके हुए कटहल की खुश्बू को महसूस करने जैसी है एक दिन हम फिर घर पर होंगे कैसी लगी ये प्यार भरी आशा से भरी हुई कहानी और ऐसी बहुत सारी कहानिया सुनने के लिए बुक्स दाट स्पीक इस चैनल पर जरूर आईएगा यूट्यूब पर और अलग-अलग पॉड़कास्टिंग चैनल पर वेबसाइट www.booksthatspeak.com मिलते हैं अगली कहानी में बाई बाई धन्यवाद